क्या पर्ल हार्बर की तरह ताइवान पर भीषण हमला करेगी चीनी सेना? आखिर ये खबर हड़कंप क्यों मचा रही है और क्या America की नौसेना पर हावी हो जाएगी चीनी सेना? जानेंगे क्यों ये मामला उठ रहा है। वहीं दूसरी तरफ पाकिस्तान पर दूसरी बड़ी तबाही टूट पड़ी। चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात। जानेंगे एफएटीएफ का कौन सा कहर टूट रहा है पाकिस्तान के ऊपर। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। चीन और America के बीच अभी तक जंग जैसे हालात बन रहे हैं और वो हालात ताइवान की वजह से और ज़्यादा मजबूत होते जा रहे हैं। अनुमान ये लगाया जा रहा है कि दोनों देशों के बीच एक बहुत भीषण जंग हो सकता है। ये जंग कोई ऐसा जंग नहीं होगा जो सीधा साधा जंग हो, इसमें लाशों के ढेर लग सकते हैं। वैसे इस जंग के लिए ये अनुमान लगाया जा रहा है कि अगर चीन और America की सेना आमने सामने आती है तो America की सेना का एक बटा पांचवा हिस्सा खत्म हो जाएगा। और सिर्फ इतना ही नहीं, ये भी कहा जा रहा है कि America की ताकत कहे जाने वाले दो एयरक्राफ्ट कैरियर को भी चीन डुबोने में सफल हो सकता है। आगे ये भी कहा जा रहा है कि China 700 अमेरिकी फाइटर जेट को भी तबाह कर सकता है अपनी मिसाइलों से। अमेरिकी नौसेना के 20 युद्धपोत को भी निशाने पर ले लेगा China. कहा जा रहा है कि इस युद्ध में 3200 अमेरिकी सैनिकों की मौत हो सकती है। सेंटर फॉर स्ट्रेटजी ने ये अनुमान लगाया हुआ है और इस अनुमान के नतीजे लाकर सामने रखे हैं। इसका कहना है कि अगर ये युद्ध होता है तो ये युद्ध 21 दिनों तक चलेगा। वैसे इस रिपोर्ट में ये कहा गया है कि चीन और America अगर लड़ेंगे तो ये परमाणु हथियारों से नहीं लड़ेंगे, बल्कि जो परंपरागत हथियार है उससे ही लड़ेंगे, तो पर भी नुकसान इतना बड़ा होगा। अब सवाल ये उठता है कि जिनपिंग ने आते ही इस चीज़ को दिखला तो जरूर दिया था कि वो ताइवान पर हमला करेगा और ताइवान को कब्जे में लेगा, पर ताइवान पर कब हमला कर सकता है China? तो कहा जा रहा है कि साल 2026 में दरअसल China तैयारी करेगा ताइवान को कब्जे में लेने की। China पूरे प्लान के तहत 2026 में उतरेगा कि अगर अमेरिकी सेना आती है तो रास्ते में ही कैसे अमेरिकी सेना को रोका जाए, उन्हें तबाह किया जाए, उसकी भी प्लानिंग करके बैठा होगा China. वैसे इस वक्त बात करें, America के पास 11 एयरक्राफ्ट कैरियर हैं, 3800 फाइटर जेट हैं। वैसे इस युद्ध में China के एक हाइपरसोनिक हथियार भी निकलेंगे। कहा जा रहा है कि डी एफ सेवनटीन का इस्तेमाल China कर सकता है इस युद्ध के लिए। चीन ने डी एफ सेवनटीन को खास तौर पर अमेरिकी एयरक्राफ्ट कैरियर को डुबोने के लिए ही बनाया है और China कई बार प्रैक्टिस करते हुए भी देखा जाता है कि कैसे अमेरिकी एयरक्राफ्ट कैरियर को डुबोया जा सकता है। माना जाता है कि इस युद्ध में डी एफ सेवनटीन का इस्तेमाल China खूब करेगा। जो आंकड़े बता रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि जिस तरीके का हमला पर्ल हार्बर पर हुआ था वैसा ही हमला चीनी सेना करेगी और इसमें America को भी नुकसान होगा। वैसे इसका मतलब ये नहीं है कि China विजयी बनकर निकलेगा, बल्कि China के लिए भी ये अनुमान लगाया जा रहा है कि America के बत्तीस सौ तो China के दस हजार से ज़्यादा सैनिक मारे जाएंगे, बहुत ज़्यादा नुकसान होगा और China और America दोनों की ही शक्तियां छीन हो जाएंगी इस युद्ध के बाद। इस युद्ध के कई विनाशकारी परिणाम भी देखने को मिलेंगे। खैर, जहां एक तरफ ये सारी उम्मीदें लगाई जा रही हैं China और America के युद्ध के बीच में, तो और भी कई तरह की बातें चल रही हैं और बातें इस बात को लेकर चल रही है कि माना जाता है कि जिनकी नौसेना बड़ी होती है वो युद्ध में जीत हासिल करते हैं। चीन पहले से ही दुनिया की सबसे बड़ी नौसेना का विकास कर रहा है। विशेषज्ञ मानते हैं कि जंग में बड़ा बेड़ा हमेशा लगभग जीतता है और ये America के लिए एक चेतावनी है। यूएस नेवल वॉर कॉलेज के प्रोफेसर ने अमेरिकी सैन्य योजनाकारों के लिए एक चेतावनी दी है और कहा है कि जब नौसेना की युद्ध होती है तो बड़ा बेड़ा हमेशा जीत हासिल करता है। इसलिए अगर China को समेटना है तो America को सिर्फ टेक्नोलॉजी के भरोसे ही नहीं बल्कि अपनी सैन्य क्षमताओं को भी बड़ा करना होगा, अपने जहाजों की संख्या को बड़ा करना होगा, बढ़ाना होगा। खैर, जहां China अपनी सेना को घटा रहा है, वहीं America के अब रणनीतिकार ये सलाह दे रहे हैं कि America को अपनी सेना बढ़ानी चाहिए। पर ऐसा लगता है जैसे निकट भविष्य में ताइवान को लेकर कोई युद्ध की गारंटी अभी नहीं दी जा रही है। पर इन सब के बीच में कहते हैं ना, जब समय खराब हो तो इंसान ऊंट पर क्यों ना बैठा हो, फिर भी कुत्ते काट लेते हैं। वही हाल हो रहा है अब पाकिस्तान के साथ। पाकिस्तान के कंगाली में आटा गीला हो रहा है। सबसे पहली बात तो ये कि जब पाकिस्तान गया यूएई और यूएई से इन्होंने कहा कि आप हमारे देश में निवेश करो। यूएई ने कहा ठीक है, हम आपके देश में निवेश करेंगे। पर अब यूएई ये कह रहा है कि पहले हम देखेंगे कि आपकी देश की अवस्था कैसी है। सही बात है, कोई भी देश अगर पैसे लगा रहा है तो पैसे लगाने से पहले ये जरूर चेक करेगा कि क्या मेरे पैसे सुरक्षित देश में जा रहे हैं या नहीं जा रहे हैं।
एक झटका तो यूएई ने घर पहुंचते ही शहबाज शरीफ को दे दिया, वहीं दूसरी तरफ आईएमएफ ने भी झटका दे दिया और आईएमएफ ने कहा कि हम आपके फंड को रिलीज नहीं करेंगे क्योंकि आप पेट्रोल और डीजल के दाम को नहीं बढ़ा रहे हैं। तीसरी बात ये हो गई कि नाटो अब फिर से चेक कर रहा है कि कैसे इसे हटाया जाए हमारे नॉन नाटो अलाई के रूप में। अब चौथी सबसे बड़ी चोट जो शहबाज शरीफ को एकदम से हिलाकर रख देगी और वो है एफएटीएफ। अभी यूएनएससी में हाल में जो खेल हुआ है ना, उसका असर एफएटीएफ पर देखने को मिल रहा है। फिलहाल पाकिस्तान एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट से बाहर हुआ था और बाहर होने के बाद बहुत ज़्यादा खुशियां मनाई गई थी। पाकिस्तान के अंदर नई सरकार ने ये कहा था कि देखो हमने ऐसा करके दिखा दिया है, पर कहा यह जा रहा है कि अब एक बार फिर से एफएटीएफ का शिकंजा पाकिस्तान के ऊपर कस रहा है। अब आप सोचेंगे कि अचानक से ये सब कैसे होने लगा, तो जैसा कि हमने देखा यूएनएससी में आखिरकार मक्खी को वैश्विक आतंकी घोषित किया जा चुका है। अब ये घोषणा के बाद से ही कई तरह की चीजें निकलकर सामने आने लगी है। पूरे नेटवर्क को लेकर एक बार फिर से जांच होने लगी है। साजिद मीर और कई सारे ऐसे आतंकी हैं जिनके नाम फिर से उछलकर सामने आ रहे हैं और जैसे जैसे ये चीजें उछलकर सामने आ रही है वैसे वैसे एफएटीएफ का शिकंजा भी अब कसने की तरफ बढ़ रहा है। वैसे आपको कह दें, जो पाकिस्तान को बहुत छूट मिली थी, अब एक बार फिर से South South research initiative SSRI ने ये कहा है कि एफएटीएफ की निगरानी अब बढ़ जानी चाहिए पाकिस्तान के ऊपर, ताकि देखा जा सके आतंकवाद को फिर से पोषण तो नहीं मिल रहा है। वैसे आपको क्या लगता है, क्या फिर से एफएटीएफ की ग्रे या ब्लैक लिस्ट में जाएगा पाकिस्तान? comment कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।